गों सेवा आयोग 36 गड़ के कैबिनेट दरजार राजेश्री महंत राम सुन्दर दास द्वारा 36 गड़ के सारंगड में स्थित गोंशालाओं का निरिक्षन किया गया इस दोरान दूदाधारी मट पिठाश्वर राजेश्री डॉक्टर महंत राम सुन्दर दास ने गोशाला संचालक समीते के सदस्यों एवंचन प्रतिनिध्यों को संबोधित किया उन्होंने कहा कि गों माता के प्रती लोगों की सोच और सेवा की भावना में परिवर्तन हो रहा है उन्होंने कहा कि वे कुछ दिन पूर्वर रजनाद गावजीले के परवास पर थे वहां अनेक लोग सडकों पर घायल गों वंशियों को उपचार के लिए स्वयम ले जाते और सेवा करते हुए दिखे जो बेहद ही सरहानी है उन्होंने कहा कि जब कोई मनुश्य सडकों पर चलते हुए दुरगटना गरस्ट हो जाता है तब उसके उपचार के लिए लोग 108 डाय करके एंबुलेंस बुला लेते हैं और उनके जीवन रक्षा के उपाए यथा संभव किये जाते हैं किन्तो जब कोई गो माता या गो वन्शी सडकों पर दुरगटना घरत हो जाए तब वह तडब तडब कर अपना प्राण त्यागने के लिए मजबूर हो जाती है यह बाते कई अनेक वर्षों से देखी जा रही है वर्तमान में अब लोगों की भावना में परिवर्तन हो रहा है उन्होंने कहा कि राज्य के मुखे मंतरी भुपेश भगेल ने गो वन्शीयों के विकास के लिए अनेक योजनाओं का संचालन मुखे मंतरी के पद को धारन करने के पच्चात किया है जो कि स्वागत योग्य कदम है इसकी सरहाना राज्य के सब ही लोग भी कर रहे हैं यदि समय के रहते पूर्विशासन काल में इस तरह के कदम उठा लिये गए होते तो आज गो मुताओं की इतनी दुर्दर्शा हम सब को देखने को प्राप्त नहीं होती इस दोरान उन्होंने अधिकारे को निर्देश देते हुए कहा कि गोशाला से संबंदित मामले विचारा धीन हुँ तो उस पर तुरंत कारेवाही करते हुए उसका निकारण करे कैबिनेट दरजा राजेशरी महंत रामसुंदर दास ने विकासकन सारंगड अंतरगत स्थित शिरी हरीदेव मदन मोहन गोशाला कमला जहर तथा सरस्वती लक्ष्मी गोशाला सेवा समिती अमल जीहा का निर्दक्षन किया वे अमझर गाओं भी गई यहां उन्होंने पारिवारी कारेकरम में भाग लिया उनके साथ इस कारेकरम में पूर विधायक पद्माघन शाम मनहर सारंगड गोश्रेवा के अध्यक्ष नंद किशोर गोईल सूर्य कुमार्टिवारी अरुन मालाकर रविंदर नंदे वं मित तिवेंदर यादव मजूद रही चतिसगर से स्टेट हैट प्रनेगरवाल की रिबोर्ट झाल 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 झाल